यूपी बोर्ड Class 10th के सभी बच्चे इस वीडियो को ध्यान से देखें, क्योंकि यहीं से आपका 2024 बोर्ड परीक्षा का पेपर बनेगा। English Class 10th का बिल्कुल नया लेटेस्ट सिलेबस यूपी बोर्ड ने स्वयं बताया, खुद बताया, खुद सिलेबस जारी किया है कि यहां से आपके प्रश्न आएंगे, कैसे कैसे प्रश्न आएंगे। तो इसलिए सभी बच्चे, सभी स्टूडेंट Class 10th यूपी बोर्ड के इस वीडियो को ध्यान से देख लेना। लास्ट तक आपका English Class 10th का पेपर बिल्कुल अच्छे से रेडी हो जाएगा, आपको समझ में आ जाएगा कि आपके पेपर में कैसे प्रश्न आएंगे और कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो ये सिलेबस 2023-24 का देखो बिल्कुल नया सिलेबस है, ठीक है। यहां पर देखो एक पेपर होगा 70 नंबर का, यहां पर लिखा है कि there will be one question paper जो कि 70 नंबर का होगा, 70 मार्क्स का होगा। और इंटरनल असेसमेंट यानी कि जो प्रोजेक्ट बनता है वो 30 नंबर की फाइल होगी। और ये 70 नंबर में से भी आपको दो भागों में डिवाइड कर देना, 20 नंबर के आपके ओएमआर वाले प्रश्न आएंगे और 50 नंबर के आपके लिखने वाले प्रश्न आएंगे जो आपको कॉपी पर लिखने पड़ेंगे। और 20 नंबर के जो ओएमआर प्रश्न आएंगे उनको ओएमआर शीट पर उनका सही उत्तर, सही आंसर आपको सेलेक्ट करके भरना होता है ब्लैक या ब्लू बॉल पॉइंट पेन से आपकी ओएमआर शीट पर। तो बिल्कुल नया सिलेबस समझ लेते हैं। सबसे पहले पेपर का पैटर्न दिया है। पेपर में रीडिंग से 10 नंबर के प्रश्न सबसे पहले पूछे जाएंगे। तो क्या होगा कि एक आपको शॉर्ट अनसीन पैसेज दिया जाएगा जिसके नीचे 3 एमसीक्यूज यानी कि बहुविकल्पीय प्रश्न दिए होंगे, 3 बहुविकल्पीय प्रश्न दिए होंगे एक शॉर्ट अनसीन पैसेज के नीचे, ये ओएमआर पर करने हैं। इसके बाद 1 unseen passage followed by 3 very short answer type question. अब ये very short answer type question है, इनको कॉपी पर करना है। तो 6 नंबर के आपके 3 शॉर्ट क्वेश्चन पूछे जाएंगे और 3 एमसीक्यू ये आपके रीडिंग पर आधारित अनसीन पैसेज पर आधारित प्रश्न आएंगे जो कि 10 नंबर के टोटल आपके बन जाते हैं। और 1 नंबर का वोकेबुलरी पर आधारित प्रश्न आएगा। अब राइटिंग स्किल पे देखो, राइटिंग स्किल यानी कि आपको लिखना होगा, इसमें आपको लेटर लिखने को मिलेगा। लेटर तैयार कर लो, ये लेटर फॉर्मल भी हो सकता है, इनफॉर्मल भी हो सकता है, एप्लीकेशन भी हो सकती है, जैसे छुट्टी के लिए एप्लीकेशन, फीस माफ के लिए एप्लीकेशन, इसके अलावा नौकरी के लिए जो एप्लीकेशन करते हैं, लेटर किसी को शादी में बुलाने के लिए लेटर लिखना है, अपने पिताजी को लेटर लिखना है, बुक्स की फीस मांगने के लिए घर पर लेटर लिखना है, किसी फ्रेंड को शादी में इनवाइट करने के लिए लेटर लिखना है। तो लेटर आपका एक 4 नंबर में मिलेगा लिखने को। और एक डिस्क्रिप्टिव पैराग्राफ, रिपोर्ट या आर्टिकल जो कि किसी एक, One option based one on given verbal input, another in figurative input. 80 या 100 शब्दों में आपको एक पैराग्राफ, रिपोर्ट या आर्टिकल लिखना होगा। ये आर्टिकल 6 नंबर का है, किसी भी टॉपिक पर ये हो सकता है, ये आपको दिया जाएगा। ये राइटिंग स्किल से टोटल 10 नंबर के प्रश्न आएंगे। ग्रामर की बात की जाए तो ग्रामर में 15 नंबर के क्वेश्चन आएंगे। इसमें 5 MCQ based on parts of speech, tense पे, आर्टिकल्स पे, रीऑर्डरिंग सेंटेंसेस पे और स्पेलिंग पे मिलेंगे देखने को। 5 बहुविकल्पी प्रश्न, 5 बहुविकल्पी हैं यानी कि ये एमसीक्यूज हैं, ये आपको ओएमआर शीट पर करने होंगे। ओएमआर शीट पर ये ध्यान से देखना कि 5 ओएमआर प्रश्न आपके पार्ट्स ऑफ स्पीच, टेंसेस, पांच पांच नहीं, इन सभी टॉपिक से 5 प्रश्न बनाए जाएंगे आपके बहुविकल्पी। इसके बाद 3 very short answer type question based on narration, voice and punctuation. 3 very short answer type question, 3 बहुत छोटे प्रश्न जो कि किस पे आधारित होंगे, नरेशन पर, वॉइस पर और पंक्चुएशन पर। नरेशन में डायरेक्ट इनडायरेक्ट रहेगा, वॉइस में एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस, और पंक्चुएशन यानी कि सेंटेंस को पंक्चुएट करना होगा, जहां पर गलती होगी उसे सुधारना होगा। ये 6 नंबर के टोटल प्रश्न आएंगे 2 2 2 के रूप में। इसके बाद translation of a short Hindi passage to English, यानी कि एक छोटी सी स्टोरी दी होगी जिसको आपको इंग्लिश में ट्रांसलेट करना पड़ेगा। 4 सेंटेंस केवल रहेंगे इसमें, बड़े-बड़े 4 सेंटेंस आपको देखने को मिलेंगे। ये 4 नंबर के आपको ट्रांसलेशन हिंदी टू इंग्लिश करने को मिलेगा आपके पेपर में। 4 नंबर की एक स्टोरी आपसे बनवाई जाएगी, हिंदी से इंग्लिश में ट्रांसलेशन कराया जाएगा। इसके बाद लिटरेचर देखो, लिटरेचर यानी कि आपके बुक के जो क्वेश्चन होंगे ये 35 मार्क्स में आएंगे, 35 नंबर में। ये लिटरेचर का मतलब बुक्स जो हैं। अब फर्स्ट फ्लाइट ये बुक है, ये फर्स्ट फ्लाइट वाली बुक से 23 नंबर के प्रश्न आएंगे, 23 मार्क्स के। इसमें सबसे पहले प्रोस में देखो, प्रोस से 15 नंबर के प्रश्न आएंगे, 2 MCQs based on given extract. अब 2 एमसीक्यू आपसे ओएमआर पर पूछ लिए जाएंगे। 3 MCQ based on lesson, 3 MCQ जो कि आपके लेसन्स पे बेस्ड होंगे ये भी आपसे ओएमआर पर पूछ लिए जाएंगे। यानी कि 5 प्रश्न आपसे ओएमआर पर देखने को मिलेंगे। कहां से? प्रोस से आपको तीन प्र-, पांच प्रश्न ओएमआर पर देखने को मिलेंगे। और लिखने वाले प्रश्न में 2 short answer type question in about 30-40 words each, 2 short question मिलेंगे तो ये कॉपी पर लिखने वाले प्रश्न होंगे, ये भी आपके प्रोस वाले चैप्टर से होंगे। अभी बताएंगे कि चैप्टर कौन-कौन से पढ़ने हैं, नए सिलेबस में कौन-कौन से चैप्टर आपके टीचर पढ़ाएंगे। और एक लॉन्ग आंसर लिखा है, 1 लॉन्ग आंसर यानी कि एक बड़ा प्रश्न, एक लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन जो कि 60 शब्दों में, 60 वर्ड्स में देना है, आधे से एक पेज में ये आपको उत्तर देना है। ये 4 नंबर का आपको प्रोस से ये प्रश्न देखने को मिलेगा।
अब पोएट्री, पोएट्री 8 नंबर की आएगी। पोएट्री में 2 MCQ based on given extract. अब ये एमसीक्यू है तो ये आपको ओएमआर पर करने होंगे। 2 एमसीक्यू आपके पोएट्री से आएंगे और 1 short answer type question based on poetry lesson in about 30-40 words. एक शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन भी आपको उत्तर देना है 30 से 40 वर्ड्स में, 30 टू 40 वर्ड्स में, 30 से 40 शब्दों में, या फिर 4 lines from any poems, uh, prescribed in the syllabus, किसी कविता की 4 लाइनें भी आप लिख सकते हैं। इसके बाद सेंट्रल आइडिया आपको एक पोएम का लिखना होगा। सेंट्रल आइडिया 3 नंबर का रहेगा, किसी एक कविता का सेंट्रल आइडिया, किसी एक कविता का केंद्रीय भाव। इंग्लिश पोएम का आपको सेंट्रल आइडिया लिखना होगा। 3 टॉपिक दिए होंगे, किसी एक का लिखना होगा, 3 नंबर का ये आएगा। अब फुटप्रिंट्स जो बुक है, फुटप्रिंट्स विदाउट फीट, ये 12 नंबर के प्रश्न आएंगे इससे। अब इसमें देखो आएंगे 5 MCQ based on prescribed lesson, 5 बहुविकल्पीय प्रश्न आएंगे जो कि आपके फुटप्रिंट्स विदाउट फीट वाली बुक के जो लेसन है उस पर आधारित। अब क्योंकि ये एमसीक्यू है इसलिए ये ओएमआर शीट पर करने हैं। इसके बाद 1 शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन जो कि 30 से 40 शब्दों का होगा, ये 3 नंबर का, और एक लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन ये 60 शब्दों में इसका उत्तर देना है। ये आपकी फुटप्रिंट्स विदाउट फीट वाली बुक से इतना कंटेंट आपको देखने को मिलेगा, 5 3 8 4 12 नंबर का। अब टेक्स्ट बुक देखो, फर्स्ट फ्लाइट जो टेक्स्ट बुक है, फर्स्ट फ्लाइट टेक्स्ट बुक है, उसमें क्या-क्या पढ़ाया जाएगा। प्रोस वाले में जो चैप्टर है a letter to God, G L, G L Fuentes का। इसके बाद Nelson Mandela long walk to freedom, Mandela ने नेल्सन, हाँ नेल्सन रोली, रोली हला हला जो भी नाम है, मंडेला जी का ये लेसन है। इसके बाद 2 stories about flying, his first flight, black aeroplane, ये इनके सभी लेखक हैं। ये सारे चैप्टर, ये सारे चैप्टर आपको प्रोस में पढ़ाए जाएंगे। Glimpses of India, a baker from Goa, ठीक है, इनका लिखा हुआ है क्रूग, लोकेश एब्रोल का। और ये वाला चैप्टर है, ये वाला चैप्टर है टी फ्रॉम आसाम, ये अरूप कुमार दत्ता का लिखा हुआ प्रोस है। इसके बाद मिज, अ, मिजबील द ऑटर, ये गैविन मैक्सवेल का लिखा हुआ chapter. Madam rides the bus, ये वली, वलिकानन का लिखा हुआ चैप्टर है। और द सेरमन एट बेन, अ, बेनारस, ठीक है, ये चैप्टर आपको पढ़ने को मिलेगा। The proposal, ये एंटोव चेकोव का लिखा हुआ लेसन है। पोएट्री में देखो कौन-कौन सी कविताएं आपके सिलेबस में है, बिल्कुल नया 2024 का सिलेबस, कौन-कौन सी पोएट्री आपकी टीचर आपको पढ़ाएंगे ये ध्यान से देखो। डस्ट ऑफ स्नो, डस्ट ऑफ स्नो यानी कि बर्फ की धूल, ये रॉबर्ट फ्रॉस्ट की द्वारा लिखी हुई कविता है, ये पढ़ी पढ़ाई जाएगी। फायर एंड आइस, ये भी रॉबर्ट फ्रॉस्ट की कविता है। A tiger in the zoo, ये ले, ये लेस्ली नॉरिस की कविता है, पोएम है। How to tell wild animals, ये कैरोलिन वेल्स द्वारा लिखित पोएम है। द बॉल पोएम, ये जॉन बेरीमैन की पोएम है। अमेंडा, ये रॉबिन केलिन रॉबिन क्लीन की पोएम है। द ट्रीज, ये एड्रीने रिच की पोएम है, द ट्रीज, ठीक है। इसके बाद फॉग, ये कार्ल सैंडबर्ग की पोएम है। The tale of custard the dragon, ये ओडे ऑगडेन नैश की पोएम है। और for Anne for Anne Gregory, ये विलियम बटलर यीट्स की कविता है, पोएम है। ये सारी कविताएं पढ़ाई जाएंगी। इतनी टोटल दस पोएम है इस बार, दस पोएम है। इनके सारे सेंट्रल आइडिया आपको पता होने चाहिए। जो भी इंपॉर्टेंट सेंट्रल आइडिया होंगे वो मैं आपको वीडियो में बता दूंगा। इसके बाद देखो फुटप्रिंट्स विदाउट फीट, जो सप्लीमेंट्री रीडर की बुक है, जो सप्लीमेंट्री रीडर की बुक है जिससे बारह नंबर के क्वेश्चन आने हैं। देखो प्रोज से कितने के प्रश्न आने हैं, प्रोज से आने हैं पंद्रह नंबर के क्वेश्चन। टोटल पैंतीस नंबर का आएगा आपकी बुक से। प्रोज में तेईस का, पोएट्री में आठ का, और फिर पोएट्री में आठ का, और फुटप्रिंट्स यानी कि जो सप्लीमेंट्री रीडर है इससे बारह नंबर का कंटेंट आएगा। तो टोटल पैंतीस नंबर का आएगा, जिसमें तेईस नंबर का प्रोज पोएट्री से तेईस नंबर का आएगा जो फर्स्ट फ्लाइट वाली बुक है, और जो सप्लीमेंट्री वाली बुक है इससे बारह नंबर का आएगा फुटप्रिंट्स विदाउट फीट वाली बुक से। अब फुटप्रिंट्स विदाउट फीट वाली बुक में कौन कौन से चैप्टर हैं यहाँ पे ध्यान से देखो। टोटल नौ चैप्टर पढ़ाए जाएंगे, नौ चैप्टर हैं। ए थ्रिम्प ऑफ सर्जरी ये जेम्स हैरियट का, द थीव स्टोरी ये रस्किन बॉन्ड का, the midnight visitor Robert Arthur का, a question trust a question of trust ये विक्टर कैनिंग का, footprints without feet H G Wells का, और the making of a scientist ये रॉबर्ट डब्ल्यू पीटरसन का, द नेकलेस ये गाई डी गाई डी माउपेसेंट का, और द और भोली ये के ए अब्बास का लिखी हुई पोएम है, और the book that saved the earth ये क्लैरी बोकी बोइको द्वारा लिखित। और यहाँ पे चार टेस्ट होंगे और दो आपके प्रोजेक्ट होंगे जो कि आपके कराए जाएंगे। तीस नंबर का वो मटेरियल है जो आपसे स्कूल में कराया जाएगा एकेडमिक सेशन के दौरान। तो फर्स्ट इंटरनल असेसमेंट जो कि दस नंबर का होगा ये ओरल होगा, ये इसे आपसे केवल पूछा जाएगा, ये अगस्त में होगा। सेकंड इंटरनल असेसमेंट ये क्रिएटिव राइटिंग पे यानी रचनात्मक लेखन पर आधारित होगा, ये भी दिसंबर में कराया जाएगा। और चार मंथली टेस्ट होंगे, चार टेस्ट आपके कॉलेज में कराए जाएंगे। पहला मंथली टेस्ट ये एमसीक्यू पर आधारित मई में होगा, दूसरा डिस्क्रिप्टिव टाइप लिखित होगा ये जुलाई में होगा, तीसरा एमसीक्यू यानी बहुविकल्पीय प्रश्न ओएमआर वाला होगा ये नवंबर में होगा, और फोर्थ टेस्ट ये डिस्क्रिप्टिव होगा ये दिसंबर में होगा। टोटल इन चार टेस्टों के जो नंबर मिल के आएंगे वो दस नंबर के ये टोटल चार टेस्ट आपके पूरे प्रोजेक्ट में जोड़ के दिए जाएंगे, जो 30 नंबर का होता है ना प्रैक्टिकल वाला, जिसे प्रोजेक्ट वर्क कहते हैं, उसमें। और 30 नंबर के ये आपके ओरल असेसमेंट और क्रिएटिव राइटिंग बेस्ड ये दो टेस्ट ये लगे हुए हैं अगस्त और दिसंबर में। तो इस तरह से ये पूरा सिलेबस हो जाता है। मैंने चैप्टर बता दिए और पूरा पेपर का पैटर्न भी बता दिया, कहाँ से कितने नंबर का आएगा। इसी के अकॉर्डिंग अपनी तैयारी करो, इसी के हिसाब से तैयारी करोगे तो डेफिनेटली बहुत ही अच्छे नब्बे पचानवे नंबर आराम से मिल जाएंगे आपके 2024 के बोर्ड एग्जाम में। तो ये पीडीएफ आपको Telegram Channel पर मिल जाएगा, साथ ही साथ ये आप UPMSP की ऑफिशियल वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हो जाकर, तो वहाँ से डाउनलोड करो, चाहे पीडीएफ आप Telegram Channel ज्वाइन कर लो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, पढ़ते रहो, आगे बढ़ते रहो। जो भी आपको कंटेंट चाहिए, जो भी पेपर चाहिए, मॉडल पेपर, कमेंट में ज़रूर बताना। पढ़ते रहो, आगे बढ़ते रहो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।